पिछली वीडियो में मैंने अपने व्यूअर्स को कहा था कि आप गेस करके कमेंट कीजिए कि आपको क्या लगता है baby boy होगा या baby girl. और कई लोगों का कई लोगों ने बिल्कुल सही गेस किया है। तो कितने लोगों ने सही गेस किया है मैं उनका नाम अनाउंस कर लेती हूँ। Hello friend, welcome back to our channel Indian baby born in Europe और मैं हूँ किरण। और पिछली वीडियो में जैसे कि मैंने आपको दिखाया था यहाँ पे गवर्नमेंट हॉस्पिटल किस तरह से बने होते हैं और हम हॉस्पिटल क्यों गए थे, मैंने पिछली वीडियो में भी आपको बताया था। हम गए थे anomaly scan के लिए, जो कि सेवनटीन टू ट्वेंटी वन वीक के अंडर होता है और मेरा जो हुआ था वो इक्कीसवें हफ्ते में हुआ था। तो काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस रहा यहाँ पे। एक्चुअली मतलब जो anomaly scan था, वैसे तो मेरी सेकंड pregnancy है ये, बट जो फर्स्ट pregnancy थी उसमें मेरा एक्सपीरियंस बिल्कुल अलग था। वो कैसे था मैं आपको बताती हूँ। यहाँ पे क्या था कि जब उन्होंने स्कैन किया तो उन्होंने हर एक चीज़ें बहुत अच्छे से मुझे दिखाई, बच्चे का फेस, और जहाँ पे जो चीज़ वो मेरे को मतलब दिखा रहे थे तो उसे हाईलाइट कर रहे थे और कलर में कर रहे थे। जैसे कि मोस्टली मैंने देखा है कि कियारा के टाइम पे जितने भी अल्ट्रासाउंड वगैरह मेरे हुए थे तो स्क्रीन पे मतलब ब्लैक एंड वाइट सा आपको दिखता होगा, तो ऐसे ही मतलब वो भी ऐसे ही दिखा रहे थे। लेकिन जब वो मेरे को फेस दिखा रहे थे तो वहाँ पे वो हाईलाइट कर रहे थे तो कलरफुल हो रहा था। जैसे बच्चे के हाथ, हर एक चीज़ें उन्होंने मुझे बहुत बारीकी से दिखाई और बच्चे के अंदर फेफड़े वगैरह, मतलब एवरीथिंग उन्होंने मुझे बहुत अच्छे से दिखाया है। तो ये जो स्कैन होता है ये आ, मतलब आधा घंटे भी लगते हैं और पैंतालीस मिनट भी लगते हैं। अगर बच्चा सपोर्ट कर रहा है तो कम टाइम लगता है, अगर बच्चा सपोर्ट नहीं कर रहा तो काफ़ी टाइम लग जाता है। तो मेरे साथ ये था कि बेबी पूरा सपोर्ट कर रहा था तो इसलिए आ, मतलब आधा घंटा ही लगा होगा, मतलब उससे कम ही लगा पर ज़्यादा नहीं लगा। तो मुझे काफ़ी अच्छा लगा ये सब देख के। फिर मेरे आ, मुझे लगा कि ये चीज़ें शायद अभी आई है आ, कि मतलब इतनी बारीकी से शायद ये अभी दिखा रहे हैं कि यार का टाइम पे ऐसा कुछ था नहीं। तो मेरी एक फ्रेंड है, उसका और मेरा सेम ही मंथ चल रहा है, तो मैंने उससे पूछा कि ये चीज़ें मतलब नई आई है, ये हर एक चीज़ें बहुत अच्छे से दिखा रहे थे, कलरफुल दिखा रहे थे। फिर उसने बोला कि नहीं, मेरे पहले बेबी के टाइम पे भी ऐसे ही दिखाया था, तो शायद तुम्हें याद नहीं होगा। फिर मैं सोच रही कि कियारा के टाइम का मुझे याद कैसे नहीं हो सकता, इतना मतलब इतनी पुरानी बात भी नहीं है। ऊपर से आपको पता है फर्स्ट बेबी का तो हर एक चीज़ें याद रहती है। मैंने तो जो आ, मतलब जो हम वहाँ डॉक्टर के पास जाते थे तो जो अपॉइंटमेंट के लिए जो नंबर हमें दिया जाता था, तो मैंने जितने भी नंबर वो सारे संभाल के रखे हैं, तो मुझे ये चीज़ याद कैसे नहीं रह सकती। पर फिर और ऐसे भी नहीं था कि हाँ जिस डॉक्टर से आ, मतलब कियारा के टाइम पे जो डॉक्टर थे वो काफ़ी अच्छे डॉक्टर थे, तो मैं उन पे भी ये नहीं कर सकती थी कि शायद उन्होंने मुझे दिखाया नहीं। मतलब माइंड ना थोड़ा अजीब सा होने लग गया था कि ये चीज़ कियारा के टाइम पे क्यों नहीं दिखाई। फिर जब मैं घर आई तो फिर मैंने कियारा के पुराने जो रिपोर्ट्स वगैरह थी वो देखी। फिर मेरे को पता चला कि ये जो स्कैन है मेरा इंडिया में हुआ था। और इंडिया में ऐसा भी नहीं कि मैंने गवर्नमेंट हॉस्पिटल में कराया, मैंने प्राइवेट हॉस्पिटल में कराया था, बट उन्होंने मुझे ऐसा कुछ भी नहीं दिखाया था और ना ही इतना टाइम लगाया। उन्होंने फटाफट से बोला और हालांकि रिपोर्ट में वो सारा कुछ लिखा हुआ था उन्होंने, जैसे कि मैं आपको रिपोर्ट्स दिखा देती हूँ कियारा की, तो उन्होंने रिपोर्ट्स में सारा कुछ लिखा हुआ था, बट मतलब स्क्रीन पे मेरे को ऐसा कुछ नहीं दिखाया। तो ये कियारा की रिपोर्ट्स है और इसमें सारा कुछ ऐसा लिखा हुआ है कि जैसे ब्रेन, फेस, स्पाइन, चेस्ट, हर एक चीज़ें लिखी हुई है, लेकिन मतलब मुझे स्क्रीन पे दिखाया नहीं था। तो फिर मुझे ध्यान आया कि अच्छा ये स्कैन मेरा जो है इंडिया में हुआ था और इसीलिए मुझे इसका कोई याद ही नहीं है, क्योंकि मेरे लिए तो ये चीज़ नॉर्मल ही थी। जैसे फर्स्ट अल्ट्रासाउंड हुआ तो मुझे ये था कि उन्होंने बोला था कि लेवल टू होगा आपका, तो मुझे था कि सेम ही चीज़ है। लेकिन यहाँ पे इन्होंने मतलब मुझे बहुत अच्छा लगा, हर एक चीज़ें इतने अच्छे से दिखाई। मैं सच बोलूँ तो कियारा के टाइम पे मैं हर एक चीज़ को लेकर बहुत एक्साइटेड रहती थी। जब भी मतलब उसकी हार्ट बीट सुनने के लिए, जब उसका स्कैन होता था वो देखने के लिए। लेकिन इस टाइम पे इतना मतलब था नहीं मेरा। लेकिन जब से मैंने ये जो मेरा anomaly scan हुआ है और मतलब सारी चीज़ें देखी तो एक अलग से अटैचमेंट मेरे को होने लगी है। तो ये चीज़ें काफ़ी अच्छी है। तो मेरे फिर मुझे लगा कि शायद मेरे ही इंडिया में मेरे ही डॉक्टर ने मुझे ऐसा नहीं दिखाया। फिर मेरी सिस्टर इन लॉ है तो उनकी अभी मार्च में डिलीवरी हुई थी, तो फिर जब मैंने उनको ये सारी चीज़ें बताई तो उन्होंने कहा कि नहीं मुझे भी नहीं दिखाया। और उन्होंने भी कहा कि वो मुंबई में रहते हैं कि अब मेरा भी मतलब प्राइवेट हॉस्पिटल में ही हुआ। तो ये चीज़ मुझे काफ़ी बुरी लगी। तो मैं आप लोगों को ये बताना चाहती हूँ, जो भी मेरे व्यूवर्स हैं इंडिया से और प्रेग्नेंट हैं और जिनका ये anomaly scan होना है, तो आप प्लीज़ अपने डॉक्टर से बोले कि उन्हें स्क्रीन पे सारा कुछ दिखाए और कलर में दिखाए, जैसे कि जो चीज़ फेस वगैरह ये चीज़, क्योंकि आपको पता है कि हम बच्चे की हार्ट बीट भी सुनते हैं तो इतनी खुशी होती है। जो भी हमारी तकलीफ़ें होती है, जो वॉमिटिंग वगैरह, कभी पेन हो रहा है, तो वो सारी चीज़ें हम उस हार्ट बीट सुन के ही भूल जाते हैं। तो जब बच्चे का सोचो फेस आपको दिख रहा है, हर एक चीज़ें दिख रही है, तो वो कितना मतलब रिलीफ आपको देता होगा। तो आप ज़रूर इस चीज़ को देखिए कि अगर मैं तो आ, मेरी भाभी भी प्रेग्नेंट, तो मैं उनको भी यही कह रही थी कि अब ये चीज़ होगी तो आप ज़रूर उनको इस तरीके से बोलना कि मुझे स्क्रीन पे दिखाओ क्या है कैसा है। तो ये जो है अभी सेकंड बेबी की रिपोर्ट्स है मेरी। तो इसमें हर एक चीज़ें मतलब बहुत अच्छे से है। साढ़े चार सौ ग्राम का बेबी है और ये इक्कीस सप्ते मेरे को हुए हैं। तो ये उसका मतलब मैंने इक्कीसवें सप्ते में करवाया था। और साथ में उन्होंने मुझे ये सीडी भी दी है। सीडी पे जो भी चीज़ें उन्होंने मेरे को दिखाई हर एक चीज़ें, तो वो सारे कुछ इसमें थी। फिर मैंने घर आके ये राज को दिखाई थी, क्योंकि राज को अंदर नहीं लिया था क्योंकि कियारा थी, तो फिर कियारा किसके साथ रहती, इसलिए वो अंदर नहीं गए थे। तो फिर उन्होंने घर में आके ये सीडी देखी, तो ये चीज़ मुझे काफ़ी अच्छी लगी है। अब मैं बताती हूँ आपको जेंडर के बारे में। एक्चुअली जेंडर का क्या है कि आ, मेरे आ, फिफ्टीन वीक में उन्होंने बता दिया था, लेकिन मैंने उस पर वीडियो इसलिए नहीं बनाई थी क्योंकि एक्चुअली जिस दिन मैंने जाना था सबको पता था कि दस तारीख को मैंने जाना था वहाँ स्कैन के लिए। तो घर वाले सभी मतलब थोड़े से परेशान थे क्योंकि अब पहले जो थी कियारा, जैसे कि आपको पता है मेरी baby girl है, तब हर कोई चाह रहा था कि baby boy हो। तो आपको भी पता है कि अगर कोई एक बच्चा चाहता है तो फिर चाहे लड़की हो चाहे लड़का हो, उसकी ओरिजिनल चॉइस जो भी हो। लेकिन जब बात आती है दो बच्चों की तो हर कोई चाहता है अगर जिसका पहला लड़का हो रखा है तो वो चाहते हैं कि हमारी लड़की हो, और जिसकी लड़की हो रखी है वो चाहते हैं उसका लड़का हो। तो घर वालों को बस यही था कि हाँ कि चलो ठीक है लड़की है अब लड़का हो जाए। तो हर कोई मुझे सुबह से फ़ोन करे कि चली गई तो डॉक्टर के पास चली गई, तो बस वही चीज़ थी। तो फिर मैं जब जा गई डॉक्टर के पास तो जैसे ही उसने आ, मुझे जेंडर बताया कि जेंडर मेल है, तो मैं काफ़ी मतलब मेरे माइंड में ना एकदम से चलने लग गया कि कब मैं बाहर जाऊँ, मैं कब राज को बताऊँ और कब मैं अपने मतलब इनको फ़ोन करूँ, घर में इन लोज को सबको फ़ोन करूँ। तो उसके बाद उसने मतलब जो डॉक्टर थे उनको ना मतलब इंग्लिश बोल रहे थे वो, बट इतनी अच्छी नहीं बोल रहे थे। तो कुछ कुछ चीज़ें वो इंग्लिश में बोल रहे थे, कुछ कुछ चीज़ें वो टर्किश में बोल रहे थे। ऐसा नहीं मुझे टर्किश समझ नहीं आती, अब अब तो आ ही जाती है, थोड़ी बहुत तो आ ही जाती है। लेकिन उसके बाद जैसे उसने जेंडर बताया मेरा माइंड कहीं और ही चला गया कि अच्छा मैं इसको फ़ोन करके ये बताऊंगी, मैं ये बताऊंगी। तो फिर मैंने ना उसकी बात ध्यान से सुनी नहीं, हालांकि उसके बाद उसने बहुत कुछ बोला। तो फिर जब घर आ गए सबको बता दिया कि हाँ baby boy है, हर एक चीज़ें होगी। फिर मेरे माइंड में आया कि उसने उसके बाद डॉक्टर ने बहुत कुछ बोला था और मैंने ध्यान दिया कि कहीं सब कुछ ठीक होगा कि नहीं होगा। फिर अब वो चीज़ मेरे माइंड में चलने लगी, तो इसलिए फिर मैंने वीडियो नहीं बनाई। मुझे था कि दूसरी बार जब स्कैन होगा, जब एकदम पूरी तसल्ली हो जाएगी, फिर मैं वीडियो बनाऊंगी। अब जैसे कि मैंने पिछले वीडियो में आप लोगों को, कई लोगों को बोला था कि जो भी मेरे व्यूअर्स हैं, सब्सक्राइबर हैं, कि आप गेस करके मुझे बताइए कि आपको क्या लगता है कि क्या होगा। तो मैं आपको बता देती हूँ कौन कौन लोग थे, मैं उनका नाम ले लेती हूँ जिन्होंने baby boy गेस किया था। वैसे तो मोस्टली जितने लोगों ने भी कमेंट किया था हर किसी ने baby boy ही बोला था, मतलब एक दो लोग ही थे जिन्होंने baby girl बोला था। तो अब baby boy उन्होंने गेस करके बताया या उनकी विश थी मेरे घर वालों की तरह या हमारी तरह की लड़की है तो लड़का हो जाए, वो था मुझे नहीं पता, पर मैं उनका नाम ले लेती हूँ। मैं आपको बता देती हूँ। सबीना नाज जी हैं, आ, वो मेरी मतलब बहुत पुरानी सब्सक्राइबर, जब से मैंने मतलब व्लॉगिंग स्टार्ट की है तो वो मुझे हर टाइम मुझे मैसेज करते कमेंट करते हैं, तो उन्होंने भी baby boy कहा है। प्रमोद सिंह है, उन्होंने भी baby boy कहा।
चारू मेहरा जी है, उन्होंने भी baby boy कहा। और स्वीट मेमोरीज़ करके एक चैनल है शायद उनका, तो उन्होंने भी baby boy कहा है। और थिंक लाइक अ नर्स करके एक चैनल है, उन्होंने भी baby boy कहा। पायल गुसाई, उन्होंने baby boy कहा। वर्धानी कामावरापू, शायद मैं पता नहीं ठीक से नाम नहीं ले पा रही उनका, baby boy कहा। दीप रमन है, उन्होंने भी baby boy कहा। इसके अलावा आना पांडे जी है, आना पांडे, वो भी आ, मतलब काफ़ी सपोर्ट करते हैं मेरे को, हर वीडियो लाइक्स करते हैं, तो उन्होंने भी आ, लिखा है baby boy. बाकी एक जिया शेख जी हैं, उन्होंने baby girl कहा। और एक हैं मोना मरियम, उन्होंने लिखा है कि आ, कि मुझे baby girl लग रही है पर दुआ है कि baby boy हो। तो जी आप लोगों की दुआ <laughs> काम आई और उन्होंने मतलब baby boy ही निकला है। तो मुझे पता है आप लोगों को भी काफ़ी खुशी होगी कि हाँ baby boy, क्योंकि हर कोई चाहता है ना कि अगर पहले लड़की है तो फिर दूसरा लड़का हो जाए, क्योंकि फिर फैमिली कंप्लीट हो जाती है। क्योंकि देखिए ज़रूरत तो एक लड़की की भी है, बिना लड़की के भी परिवार अच्छा नहीं लगता और बिना लड़के का भी परिवार अच्छा नहीं लगता। हाँ अगर जहाँ पे एक बच्चे की बात है फिर तो कोई बात नहीं, बस दो बच्चे अगर कोई सोचता है तो फिर एक लड़की एक लड़का बेस्ट रहता है। तो भगवान ने मुझे वो चीज़ दे दी है, तो बस दुआ कीजिए कि सब कुछ ठीक ठाक रहे। तो ये था मेरा आज का video, मिलते हैं नेक्स्ट video में। आ, कुछ नया एक्सप्लोर करूँगी मैं, वो चीज़ें दिखाऊँगी। और कई लोग मुझे कह रहे हैं कि आप डेली रूटीन पे अपना video बनाएं, और जो कि थोड़ा टफ है मेरे लिए, क्योंकि कियारा के साथ आ, कैमरा लेके चलना बहुत मुश्किल है। ऊपर से मैं पहले ही काम बहुत स्लो करती हूँ, तो कैमरा के सामने अगर मैं काम करूँगी तो बहुत ज़्यादा स्लो हो जाएगा। लेकिन फिर भी मैं कोशिश कर रही हूँ कि शायद दो चार दिन बाद मैं अब स्टार्ट कर लूँ। तो अगर आप लोग जो भी मेरे व्यूवर्स हैं वो चाहते हैं तो प्लीज़ कमेंट कीजिएगा। और एक रिक्वेस्ट है आप लोगों से, कई लोग ऐसे हैं कि जिन जो मतलब मेरी video देखते हैं बट उन्होंने मुझे सब्सक्राइब नहीं किया है, तो प्लीज़ उनसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपको मेरी video अच्छी लगती है, अच्छी लगती है तभी आप लोग मेरे video देखते हैं, तो प्लीज़ मुझे सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि आपका एक सब्सक्रिप्शन जो होता है वो मेरे लिए एक मोटिवेशन होता है। जब एक सब्सक्राइबर बढ़ता है तो मुझे इतना अच्छा लगता है कि फिर मेरा मन करता है कि मैं और video बनाऊं, तो वो मेरे लिए एक मोटिवेशन है। तो प्लीज़ अगर आपने मेरी video देखते हो और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और जो मेरे सब्सक्राइबर हैं वो इसी तरह से मेरे को सपोर्ट करते रहें। मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए बाय बाय।